Hi everyone, welcome to Current Crunch. I hope you all are doing well. तो स्टार्ट करते हैं हमारा आज का टॉपिक। हम नया कंपोनेंट स्टार्ट करने जा रहे हैं, लीगल टर्म्स एंड डेफिनेशंस इसमें डिस्कस होंगी। तो आपके जूनियर असिस्टेंट का ये टेन मार्क्स का कंपोनेंट है, टेन मार्क्स का कंपोनेंट है एंड ये स्कोर करना इजी है क्योंकि जो आपको इसमें चीज़ें पढ़नी है काफ़ी सिंपल चीज़ें हैं। मैं आपको काफ़ी सिंपल तरीके से समझाने की कोशिश करूँगी। एंड इसमें से अगर आपने लास्ट ईयर का पेपर देख, लास्ट ईयर नहीं जब एग्जाम लास्ट हुआ था वो पेपर देखा देखा होगा अभी तक, तो क्वेश्चंस भी सिंपल ही आए थे, है ना। तो ऐसा कोई भी कंपोनेंट आपको छोड़ना नहीं है। फाइन, कोई सोचेगा चलो दस ही मार्क्स है मैं स्किप कर देता हूँ, जिसने ऐसी गलती की उसका सिलेक्शन नहीं होगा, because competition in this exam is going to be very high, क्योंकि कंपेरेटिवली jkssb या पीएससी के कंपैरिजन में ये एग्जाम जो है उसका सिलेबस काफ़ी आसान है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। पहली लीगल टर्म जो हमें यहाँ डिस्कस करनी है that is action लिखा हो सकता है या केस लिखा होता है या सूट लिखा होता है। ठीक है, तो हम ये कैसे डिस्कस करेंगे, हम एक इमेजिनरी केस बनाते हैं, वो केस चलेगा एंड केस के थ्रू ही मैं आपको हर टर्म जो है यहाँ पे आसानी से समझाऊँगी। हमारे सामने केस है, फॉर एग्जाम्पल दो लोग हम चूज करते हैं, एक है सारा एंड एक है हमारे जॉन। ठीक है, तो सारा ने क्या बोला है, सारा ने सू किया है जॉन को, बोला है कि इनने मेरी कार का एक्सीडेंट किया था। ठीक है, for damaging her car in an accident, ये हमारा केस रहेगा। अब जो भी टर्म हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे वो इसी केस के थ्रू मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगी। बहुत अच्छा तरीका है आपको ये सारी चीज़ें जो है समझाने का। तो आ, सारा की कार का एक्सीडेंट जॉन ने किया है, वो हमारा केस है। तो एक्शन केस या सूट क्या होता है, legal dispute brought into the court for hearing और ट्रायल। ठीक है, तो क्या होता है बेसिकली ये, अगर उसको आप, मैं आपको ये आसा, आसान शब्दों में समझाऊं, ये आपका केस है। जो इस केस में क्या है, सारा और सारा की गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया, इसको लीगल डिस्प्यूट बोला जाता है, इसको कोर्ट में लेते हैं ताकि उसकी सुनवाई हो। ट्रायल क्या होता है, ये हम फॉर्मल प्रोसीजर या प्रोसेस को बोलते हैं। आपने सुना होगा उर्दू या हिंदी में इसको हम क्या बोलते हैं, मुकदमा, मुकदमा शुरू किया जाए। ठीक है, मुकदमा, that is a trial. फिर आंसर क्या होता है, अब सारा ने फाइल किया केस अगेंस्ट जॉन। अब जॉन को भी आंसर देना है, तो जो जॉन ने आंसर दिया जिसपे केस किया गया है, ठीक है, तो a pleading filed with the court before the trial by the defendant in a civil case. तो डिफेंडेंट कौन होगा, डिफेंड कौन कौन करेगा खुद को जिसपे केस किया गया हो। तो डिफेंडेंट कौन है यहाँ पे, जॉन, एक सिविल केस में। To answer और डिनाई the plaintiff's claims. तो प्लेंटिफ कौन हो गया, सुअर, जिसने स्यू किया इस केस में, वो कौन है, सारा। ठीक है, मैंने केस इसीलिए लिया है ताकि आपको सारी चीजें जो है आसानी से समझ में आ जाए। एक्शन क्या है, केस सूट, कि सारा ने क्या किया, केस किया किस पे, जॉन पे, कि उसकी गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया, सिविल केस है। सिविल केस में फिर आंसर दिया जाता है। ट्रायल से पहले, मुकद-, मुकदमे से पहले जॉन क्या करेगा, अपना जो है आंसर वो फाइल करेगा, saying that he did not cause the accident, और डिनाई करेगा सारा के क्लेम। ठीक है, हम ऐसे ही केस को चलेंगे कि वो, वो आंसर अपना देगा।
तो प्लेंटिफ हमने यहाँ पे नया टर्म सीखा, प्लेंटिफ होता है जो आपका जिसने सू किया होता है, सारा इन दिस केस। डिफेंडेंट होता है जो खुद को बचा रहा होता है केस में कि नहीं मैंने कोई क्राइम नहीं किया, मैंने कोई गाड़ी का एक्सीडेंट नहीं किया, which is John in the case. फिर एक्विट क्या होता है? ये क्रिमिनल केस अगर होता, ऑल्दो ये जो कार का एक्सीडेंट है it is a civil case, it is not a criminal case. जो क्रिमिनल केसेस होते हैं उसमें जो जज होती है या जो जूरी होती है, जो मेंबर होते हैं सारे, ठीक है, अगर उनको लगे कि जो बंदा जिस पे चार्ज किया गया है क्रिमिनल केस का, अगर वो इन्वॉल्व नहीं है, ठीक है, अगर जॉन को हमने यहाँ पे अक्यूज किया होता किसी क्राइम में, तो जज को लगता ही इज नॉट गिल्टी, तो वो उनको एक्विट करते कि आप बरी हो, बाइज्जत बरी हो, ठीक है, to find the defendant in a criminal trial not guilty. फिर कॉज ऑफ एक्शन, जो कॉज ऑफ एक्शन होता है कि हुआ कि, मतलब लीगल ग्राउंड्स क्या है, किस बात पे, किस बेसिस पे जो है केस किया गया है। इस केस में सारा का कॉज ऑफ एक्शन क्या होगा कि जॉन ने रेकलेस ड्राइविंग की, उसकी वजह से मेरी जो गाड़ी है वो डैमेज हो गई, तो वो कॉज ऑफ एक्शन है कि क्या ग्राउंड्स हैं, किस बात पे केस किया गया है। तो यहाँ पे सारा ने बोला किसकी वजह से हुआ है ये, रेकलेस ड्राइविंग की वजह से, ठीक। फिर है आपका challenge for cause. Challenge for cause क्या होता है? A request by party that the court excuse a specific juror on the basis that juror is in some way biased. Juror क्या होते हैं? ये आपकी जूरी होती है। जूरी मान लो एक दो तीन या एक दो लीगल मेंबर्स होते हैं जो आपका केस सुनते हैं, इन जूरर्स को सिलेक्ट किया जाता है, ठीक है। अब जूरर्स की सिलेक्शन की, जूरी के सिलेक्शन के टाइम पे अगर सारा के लॉयर को लगता है कि कोई जूरर जो है वो बायस्ड है, क्योंकि वो पर्सनली जॉन को जानता है, कोई जूरी मेंबर अगर होगा, जूरर जिसको बोलते हैं, अगर वो जॉन का रिश्तेदार निकलेगा, तो जो सारा का लॉयर है वो इस बात पे क्या कर सकता है, वो अपनी जो है नाराज़गी यहाँ पे जाहिर कर सकता है और इस चीज़ को अपोज कर सकता है और उस जूरर को सिलेक्ट होने नहीं दे नहीं देगा, कहेगा कि ये जो जूरर है ये बायस्ड है। तो उसको हम क्या बोलते हैं, challenge for cause. A request by party that the court excuses a specific juror कि उसको आप इस केस में इन्वॉल्व नहीं करो ऑन द बेसिस कि जो जूरर है वो बायस्ड हो सकता है आगे, ठीक है। क्लोजिंग आर्ग्यूमेंट, क्लोजिंग आर्ग्यूमेंट क्या होता है? After all the evidence of lawsuit is heard on both the sides, the lawyers and they tell the jury uh, what they think the evidence proves and why they think the jury should find in the favor of their client. This is called argument or summing up. It is not evidence. होता क्या है, जब दोनों ने अपने साइड्स प्रेजेंट किए, सारा ने भी जॉन ने भी, तो जो लॉयर्स हैं फाइनली क्या करते हैं, अपना क्लोजिंग आर्ग्यूमेंट देते हैं। अगर आपने मूवीज में देखा होगा, क्लोजिंग आर्ग्यूमेंट देते हैं अपना, जिसमें वो क्या बोलते हैं, वो सारा जो भी एविडेंस है उसको समराइज करेंगे और बोलेंगे कि जूरी को वाई दे शुड चूज, मतलब they should rule In favour of their client, उनको क्यों उनके हक में वर्डिक्ट प्रोनाउंस करना चाहिए। तो क्लोजिंग आर्ग्यूमेंट लॉयर देता है, ये कोई डिक्लेरेशन या समिंग अप, इसको हम समिंग अप या आर्ग्यूमेंट बोलते हैं, ये कोई डिक्लेरेशन या एविडेंस नहीं है, ठीक है। लास्ट में फाइनल एक लाइन बोलते हैं, जज साहब मुझे ऐसा ऐसा लगता है कि ऐसे ऐसे हुआ है, इसीलिए आप क्या करो कि हमारे हक में फैसला दे दो, उसको क्लोजिंग आर्ग्यूमेंट बोलते हैं। कंप्लेंट है जो जैसे first pleading in a civil case stating facts and demanding relief, जो सारा के लॉयर ने इस केस में की होगी कंप्लेंट, एक्सप्लेन जिसमें एक्सप्लेनेशन दी होगी कि how this accident happened and asking the court to order John कि वो डैमेजेस वगैरह के लिए पे करे। फिर काउंटर क्लेम क्या होता है? अब क्लेम वो कंप्लेंट हो गई, फिर काउंटर क्लेम क्या होता है? इन हिज आंसर जॉन क्या करेगा, वो एक काउंटर क्लेम फाइल करेगा जिसमें वो बोलेगा कि सारा की गलती थी, मेरी गलती नहीं थी और इसको पे करना चाहिए डैमेज का, ना कि मुझे, ठीक है। The answer to the complaint in which defendant claims to be entitled to damages और the other relief from the plaintiff, कि प्लेंटिफ से मुझे रिलीफ मिलना चाहिए, मेरी गलती नहीं है, प्लेंटिफ की गलती है। प्लेंटिफ कौन है इस केस में? सुअर, जो जो स्यू करती है, करता है, जो इस केस में कौन है? सारा, ठीक है। फिर कोर्ट रिपोर्टर, कोर्ट रिपोर्टर क्या है? It is present during every trial, he or she is responsible for keeping the official record by recording every spoken word. जो भी हमने uh, किया बोला होगा कोर्ट में, जो भी प्रोसीडिंग्स में बोला जाएगा, वो उनको ऑफिशियली रिकॉर्ड करेंगे, ठीक है। एंड वो किस पे करते हैं? स्टीनोग्राफ पे। इसीलिए कोर्ट में जो पोस्ट्स निकलती है उसमें स्टीनोग्राफर की ज़रूरत आपको होती है, ठीक। तो आगे चलते हैं। ये हर स्पोकन वर्ड जो है, जो लॉयर्स का होगा, विटनेस का होगा, जज का होगा, उसको टाइप करते हैं। फाइन। क्राइम, देखो अभी हमने यहाँ पे बोला सिविल केस चल रहा है, ठीक है, गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया है, ये क्रिमिनल केस नहीं है। अब अगर एक्सीडेंट किसी इलीगल बिहेवियर की वजह से हुआ होता, फॉर एग्जांपल ड्रंक ड्राइविंग, तो वो एक क्रिमिनल केस बन जाता, ठीक है। तो फिर जॉन को क्या करते इस केस में, could also be charged with a crime and face punishment like a fine या जेल टाइम वगैरह, ठीक है। तो सिर्फ अभी इसको क्या करना है, कंपनसेशन देना है सारा को एक्सीडेंट का, फाइन। लेकिन अगर एक क्रिमिनल केस होता है, जैसे ड्रंक ड्राइविंग वगैरह इसमें इन्वॉल्व होती, तो फाइन एंड जेल ये सारी चीज़ें उसमें इन्वॉल्व हो जाती। तो डिक्लेयर जिसको क्राइम क्या होता है, जिसको अनलॉफुल डिक्लेयर किया होगा लेजिस्लेटिव बॉडी ने, ठीक है, जो आपका रिटर्न है कि ये क्रिम ये जो चीज़ है ये क्रिमिनल है, जैसे ड्रंक ड्राइविंग के खिलाफ एक रूल बना हुआ है, एक लॉ बना हुआ है, ठीक है। तो जो वो लॉ ब्रेक करेगा वो कौन, वो क्या कहलाएगा, क्रिमिनल, एंड उस एक्टिविटी को हम क्राइम बोलेंगे। Cross examination, cross examination is simple, जिसमें क्या करते हैं लॉयर्स एक दूसरे के जो आ, एक बारी सारा के लॉयर ने उसको क्वेश्चन किया, फिर जॉन का लॉयर आएगा, वो सारा को क्वेश्चन करेगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो होंगी उसको हम क्रॉस एग्जामिनेशन बोलते हैं। डेलिब्रेशंस क्या होती हैं? The discussion of the jury which occur after the judge has instructed you to retire to the jury room and consider your verdict. अगर आपने किन्हीं मूवीज़ में देखा होगा, एक बारी वो सारी चीज़ें जब हो जाती हैं, फिर जो जूरी है, जो जूरी के मेंबर्स होते हैं, वो आपको बुलाते हैं मतलब किसी किसी बंदे को बुलाया जाता है एक रूम में जहाँ पे फर्दर चीज़ें जो हैं और कुछ डिस्कस होती हैं एंड उनको कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए जाते होते हैं दी, दिए जाते हैं, ठीक है। तो एक बार जब सारे एविडेंस एंड आर्ग्यूमेंट्स जो है वो प्रेजेंट किए जाएँगे तो जूरी एक प्राइवेट रूम में जाएगी अपनी डेलिब्रेशंस के लिए, ठीक है। वहाँ वो डिस्कस करते हैं उन्हें अभी तक क्या किया, क्या सुना एंड क्या ये सारी जो चीज़ें हैं ये सच है, हमें आगे क्या करना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें कहाँ पे होती हैं, डेलिब्रेशंस, इनको हम डेलिब्रेशंस बोलते हैं। नेक्स्ट is deposition. Deposition क्या होता है? जस्ट इमेजिन इस केस में क्या हुआ है, जैसे सारा एंड जॉन का केस चल रहा है, ठीक है। तो उसमें जो विटनेस था जो कोर्ट में आके गवाही दे सकता था, वो कोर्ट केस के से कुछ टाइम पहले बीमार हो गया या उसको इमीडिएटली कहीं लंदन फ्लाई करना पड़ा किसी काम की वजह से। तो वो क्या करता है, वो अपनी जो स्टेटमेंट है और अपना जो भी उसको बोलना है टेस्टिमनी अपनी, वो रिकॉर्ड करवाता है किससे, एक कोर्ट रिपोर्टर से, जो हमने अभी ऊपर पढ़ा, ठीक है। एंड ये टेस्टिमनी जो है इसको बाद में कोर्ट में पढ़ा जाता है एट the trial. And इसमें आपके जो अटर्नी, जो आपके लॉयर्स होते हैं बोथ the sides, वो प्रेजेंट होते हैं, क्योंकि ऑब्वियसली ताकि विटनेस जो है वो सही बोले एंड उस पर कोई प्रेशर वगैरह ना हो। Examination, examination is nothing but your जो क्वेश्चंस हैं जो लॉयर्स अपने क्लाइंट्स को पूछते हैं। जैसे सारा का जो लॉयर uh, है, ठीक है, वो डायरेक्ट एग्जामिनेशन करेगा by asking her such her some questions such as वो कहाँ ड्राइव कर रही थी, कैसे एक्सीडेंट हुआ, वो सा, सारी चीज़ें। अब यहाँ पे आपको क्या याद रखना है कि जो लॉयर्स हैं their own clients, मैं आपको आहिस्ता आहिस्ता क्यों बोल रही हूँ, because you are new to this subject, ताकि समझने में दिक्कत ना आए। तो देखो, एक तो क्वेश्चंस अगर हम प्रीवियस ईयर पेपर ही कंसिडर करें, आपको डायरेक्टली पूछा जा सकता है, डेफिनेशन दी होगी, आपको बोलना है एग्जामिनेशन ये होता है, ठीक है। दूसरा क्या तरीका है, हो सकता है आपको कोई चीज़ पूछी हो, जैसे ऐसी चीज़ पिक की हो, एग्जामिनेशन में आप क्या करते हो, अपने क्लाइंट से पूछते हो कि दूसरे के क्लाइंट से पूछते हो, वो क्रॉस एग्जामिनेशन है, ठीक है। ये अपने क्लाइंट से आप पूछते हो, आप सारा को बोल रहे हो अच्छा क्या हुआ, आप कहाँ थे जब एक्सीडेंट हुआ एंड ऑल that, तो उसको हम एग्जामिनेशन बोलते हैं जो ओन क्लाइंट से पूछा जाता है। एग्जिबिट क्या होते हैं, जब जूरी जो है वो डेलिब्रेशन वहाँ करने के लिए जाती है उस रूम में, तो उनको कुछ सामान साथ दिया जाता है, बुक्स, डॉक्यूमेंट्स वगैरह, जहाँ पे केस की कुछ चीज़ें जो हैं वो रिकॉर्ड की गई होंगी, या जैसे उन्होंने अपने प्रूफ सबमिट किए होंगे, जैसे अगर अ, सारा ने कोई पिक्चर्स दी हैं अपनी कार की, जो एक्सीडेंट हुई थी कार, उसकी पिक्चर्स दी हैं, तो वो पिक्चर्स, वो डॉक्यूमेंट्स, वो सारी वो उस रूम में साथ ले जाएँगे, तो उनको हम क्या बोलते हैं, एग्जिबिट्स। हंग जूरी क्या होता है, जब एक जूरी किसी एक वर्डिक्ट पे नहीं पहुँच पाती है, जूरी के जितने भी सारे मेंबर्स हैं तो वो एक सही अ, फैसला नहीं कर पाते हैं, क्योंकि उनको लगता है शायद एविडेंस आपका सही नहीं है, या इसकी जो तहकीकात है, जिसको हम तहकीकात बोलते हैं कि आपकी इन्वेस्टिगेशन सही से नहीं हुई है, तो वो प्रोनाउंस करते हैं कि ये मिस ट्रायल हुआ है, कि आपकी जो इन्वेस्टिगेशन है वो सही से नहीं हुई है, उसको दोबारा कंडक्ट करो, उसको रीट्रायल करो, या वो बोलेंगे हम किसी और दिन केस दोबारा सुनेंगे, फिर कोई और जूरी भी ये केस सुन सकती है, ठीक है। तो इसके फिर काफ़ी आगे और चीज़ें जो हैं इसमें जुड़ जाती हैं।
Inadmissible that uh, which under the established rules of evidence cannot be admitted or received into evidence. ठीक है, आपने सुना होगा, अगर आपने बॉलीवुड की मूवीज़ में देखा होगा कि ट्रायल के टाइम पे लॉयर uh, ऐसा बोलते हैं कि ये जो ये जो uh, इन्होंने एविडेंस दिया है, इन्होंने नया एविडेंस लाया है, ये हमारे केस से रिलेट नहीं करता है। ठीक है, तो ऐसी सारी जो एक्सप्लेनेशन है वो लॉयर देगा कि हमारे केस से रेलिवेंट एविडेंस नहीं है ये। तो जो जज होगा अगर वो अग्री करेगा एंड रूल करेगा एविडेंस को as inadmissible, meaning it can not be used in the trial, कि ये जो एविडेंस है ये हमारे किसी काम का नहीं है, आप ये क्यों दिखा रहे हो। फाइन, तो अगर जज ने भी बोला उसको इनएडमिसिबल बनाया एविडेंस को, that means it can not be admitted और रिसीव्ड इनटू एविडेंस। फिर क्या इंडिक्टमेंट, अगर ये क्रिमिनल केस होता तो जॉन को एक इंडिक्टमेंट मिलता, that means एक फॉर्मल डॉक्यूमेंट उसको मिलता charging him with the crime. ठीक है, अगर ये क्रिमिनल केस होता तो इस केस में क्या होता, जॉन को एक फॉर्मल डॉक्यूमेंट मिलता चार्जिंग हिम विद क्राइम। ठीक, आगे देखते हैं इंस्ट्रक्शंस। देखो इंस्ट्रक्शंस क्या होता है, जब सारे एविडेंस प्रेजेंट हो गए हैं, जजेस क्या करते हैं, वो जूरी को, जो जूरी के मेंबर्स होते हैं उनको इंस्ट्रक्शंस देते हैं। फिर वो एक्सप्लेन करते हैं क्या लीगल रूल्स हमें फॉलो करने हैं, कौन सी चीज़ें हमें ध्यान में रखनी है, ये डिसाइड करते हुए कि जॉन जो है रिस्पॉन्सिबल है इस डैमेज के लिए कि नहीं। जो जज क्या करेंगे, आउटलाइन करेंगे questions to be decided and the states and states the issues that you must decide, and instructions किसको देंगे, अपने जूरी मेंबर्स को। ठीक, फिर आप क्या, आपका इशू, इशू जो आपका मेन इशू क्या है, हमारे जो हम केस हम डिस्कस कर रहे हैं उसका मेन इशू क्या है, जूरी को डिसाइड करना है कि जॉन की ड्राइविंग से एक्सीडेंट हुआ कि नहीं। तो जो आपका सेंट्रिक इशू होता है, जो आपका मेन इशू होता है, सेंट्रिक इशू, ठीक है। मिस ट्रायल जो अभी मैंने आपको ऊपर बोला, वो एरोनियस ट्रायल या इनवैलिड ट्रायल, हंग जूरी के टाइम पे मोस्टली ऐसा होता है, ठीक है, कि आपका जो ट्रायल है वो सही से नहीं हुआ है, तो वो बोल सकते हैं जज कि, अ, रीट्रायल करो इस चीज़ का, ठीक है। फिर जूरी भी चेंज हो सकती है, तो नए जज जो है वो आपका केस सुन सकते हैं। ओपनिंग स्टेटमेंट, ओपनिंग स्टेटमेंट क्या होता है, before introducing any evidence in the case, lawyer जो है वो जूरी को थोड़ा ब्रीफ करता है केस के बारे में कि and what evidence is expected to be brought in to prove that side of the case, ठीक है। ये बेसिकली एविडेंस नहीं है, ये बस एक ओपनिंग स्टेटमेंट है जहाँ पे केस की क्या होती है, केस की थोड़ी बहुत यहाँ पे ब्रीफिंग होती है कि क्या केस है, ठीक है, क्या क्या एविडेंस इसमें जो है लाए जाएँगे। तो आगे देखते हैं ओवर रूल्ड, ये हमने सुना होगा मूवीज में कई बार हमने देखा है जज बोलते हैं इट्स ओवर रूल्ड। तो होता क्या है बेसिकली, अब अगर सारा का कोई विटनेस है जिनको पता है कि हाँ एक्सीडेंट जॉन ने किया था, जॉन के जो जॉन के लॉयर हैं वो उनसे ऐसे क्वेश्चन पूछेंगे जो सारा के लॉयर उस पर ऑब्जेक्ट कर सकते हैं कि ये सही क्वेश्चन नहीं पूछ रहे हैं। तो जॉन तो सारा के लॉयर क्या करेंगे, ऑब्जेक्ट करेंगे to a question that the John's lawyer asks a witness, लेकिन जज कहेंगे ओवर रूल्ड, मीनिंग कि जो ऑब्जेक्शन सारा के लॉयर ने रेज किया है that is not valid and question जो है वो पूछा जा सकता है, ठीक है। इसमें आपको याद रखना है जज है, जज का जो डिसीजन है वो फाइनल होगा। तो ओवर रूल में क्या होता है कि जो ऑब्जेक्शन है is not valid, objection is not valid, ठीक है। सारा के लॉयर ने ऑब्जेक्ट किया था जॉन के लॉयर जो भी पूछ रहे थे विटनेस को क्वेश्चन, या उल्टा भी हो सकता है, ठीक है। इसमें आपको याद रखना सिर्फ ओवररूल्ड होता है जब जो भी ऑब्जेक्शन रेज की गई होगी जिस पार्टी के भी थ्रू वो वैलिड नहीं होगी and the question that the lawyer is posing can be asked. फिर पार्टीज कौन सी होती हैं, इसमें दो पार्टीज इन्वॉल्व हैं, एक आपकी सारा मैम है और एक आपके जॉन सर हैं, ठीक है। तो जो सारा है वो कौन है, जिन्हें सू किया है, जिनको हम सुअर भी बोलते हैं, तो वो सुअर जो हैं उनको हम प्लेंटिफ भी बोलते हैं। एंड डिफेंडेंट कौन होता है इस केस में, जिस पे केस किया गया होता है, जो खुद को डिफेंड कर रहा होता है, ठीक है, इनको हम लिटिगेंट्स भी बोलते हैं। आगे देखते हैं प्लीडिंग्स। प्लीडिंग्स क्या होते हैं, जो भी डॉक्यूमेंट्स फाइल करती हैं parties before the trial establish करने के लिए what issues must be decided to the jury. तो डॉक्यूमेंट्स जैसे इसमें कंप्लेंट्स वगैरह जो सारा कंप्लेंट कर रही है एंड जो जॉन आंसर कर रहे हैं और जो भी रेलिवेंट डॉक्यूमेंट होगा केस के वो ट्रायल से पहले वो सबमिट करते हैं। प्रेम्प्टरी चैलेंज, देखो प्रेम्प्टरी चैलेंज क्या होता है, जूरी के सिलेक्शन के टाइम पे सारा के जो लॉयर हैं वो यूज़ करते हैं फॉर एग्जांपल प्रेम्प्टरी चैलेंज। तो वो क्या करेंगे इसमें, वो एक जूरर को, जो पोटेंशियल जूरर होता है उसको डिसमिस करेंगे विदाउट एनी रीज़न, उनको रीज़न देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। एंड ये कुछ limited number of peremptory challenges जो हैं वो लॉयर्स के पास होते हैं, वो लिमिटेड नंबर ऑफ टाइम तक ये चीज़ जो है वो कर सकते हैं, जो जूरी मेंबर सेलेक्ट किया गया है उसको डिसमिस कर सकते हैं। एंड इसकी खास बात ये है that this is without giving reason, मतलब रीज़न देने के बगैर आप ये जो है प्रेम्प्टरी चैलेंज कर सकते हो। फिर हो गया preponderance of evidence. Preponderance of evidence क्या होता है, क्योंकि ये एक सिविल केस है जो हम डिस्कस कर रहे थे यहाँ पे एक्सीडेंट का, jury needs to decide based on the preponderance of evidence, meaning that जो सारा का एविडेंस है, जो सारा ने एविडेंस दिया कि मेरी गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया, वो ज़्यादा कन्विंसिंग होना चाहिए। इसमें एविडेंस का बहुत बड़ा रोल होगा, वो मोर कन्विंसिंग होना चाहिए than John's for her to win, ठीक है। अगर वो बोले कि एक्सीडेंट हुआ एंड उसकी गाड़ी जो है उसकी पिक्स लाएगी एंड वहाँ पे सिर्फ एक स्क्रैच होगा हल्का, तो एक्सीडेंट नहीं होगा, तो उस एविडेंस के बेसिस पे कुछ नहीं होगा। दैट मीन्स यहाँ पे सारा का जो एविडेंस है, जिसने सिविल केस किस पे किया है, जॉन पे, उसका एविडेंस जो है वो ज़्यादा कन्विंसिंग होना चाहिए, जिसको हम बोलते हैं किसकी इंपॉर्टेंस होनी चाहिए, प्रिपॉन्डरेंस ऑफ एविडेंस, ठीक है। एविडेंस की बहुत इंपॉर्टेंस होती है सिविल केसेस में, किसके जो प्लेंटिफ होता है, जो सुअर होता है जहाँ पे, जैसे सारा इस केस में है, ठीक है, तो उसकी, उसके पास कन्विंसिंग एविडेंस होना चाहिए कि उनकी गाड़ी का एक्सीडेंट बहुत बुरा जॉन ने किया है। Next is probable cause. Probable cause क्या हुआ? क्रिमिनल केस में अगर ये जो हम डिस्कस कर रहे थे क्रिमिनल केस होता तो पुलिस के पास प्रोबेबल कॉज होना चाहिए। That means a reasonable belief कि जो जॉन है उसने कोई क्राइम, एक क्रिमिनल, एक क्राइम जो है वो कमिट किया है एंड हम उसको क्रिमिनल की तरह अरेस्ट करेंगे। लेकिन सारा ये जो हम केस डिस्कस कर रहे थे सारा जॉन के सिविल केस था, तो इसमें प्रोबेबल कॉज जो था वो अप्लाई नहीं होता है, ठीक है। प्रोबेबल कॉज किन में होता है? क्रिमिनल केसेस में, दैट क्रिमिनल केसेस में दैट मीन्स आपके पास, अ, जो भी आपको अरेस्ट करने के लिए एक स्ट्रॉन्ग बिलीफ होना चाहिए कि हाँ क्राइम हुआ है ना आपने क्राइम किया है, क्योंकि क्रिमिनल केसेस नो जोक, आपको जेल हो जाता, आपको नहीं जिसने किया होता है जेल हो जाती है, फाइन हो जाता है एंड ऑल दैट, तो काफ़ी चीज़ें कंसिडर करनी होती हैं। रीजनेबल डाउट क्या होता है? क्रिमिनल केस में the jury would have to be convinced beyond a reasonable doubt, मतलब एक हल्का सा भी डाउट नहीं रहना चाहिए कि क्राइम नहीं हुआ है, ठीक है। तो हमारे केस में क्या होता है इंडिया के में, हम क्या फॉलो करते हैं, इनोसेंट अनटिल प्रूवन गिल्टी, और हम फॉलो करते हैं कि अगर सौ आपके जो गुनहगार लोग हैं वो छूट जाएँ लेकिन एक इनोसेंट को सज़ा नहीं होनी चाहिए, that is what our court abides by. फिर होता क्या है, on ground reality is different, but that is a separate issue not to be discussed here. कभी ऐसी चीज़ें हो सकती हैं कोर्ट के थ्रू, बट रिटर्न मतलब हम एक बाय कन्वेंशन हमारा क्या बिलीफ है कि भले ही सौ गुनहगार जो है वो छूट जाए, एक इनोसेंट को सज़ा नहीं होनी चाहिए। That means beyond reasonable doubt जो जूरी है वो बहुत ही ज़्यादा श्योर होनी चाहिए कि क्राइम हुआ है, तो ही जूरी जो है वो अरेस्ट कर सकती है। एंड ये जो रीजनेबल डाउट है क्रिमिनल केस में होता है, लेकिन जो हम डिस्कस कर रहे हैं we know कि सिविल केस था, क्रिमिनल केस नहीं था, तो इसमें क्या चलेगा, इसमें प्रिपॉन्डरेंस ऑफ एविडेंस चलता है, जो हमने अभी ऊपर डिस्कस किया, ठीक है। तो थर्टीएथ पे आते हैं रेस्ट। रेस्ट एक रूम दिया जाता है जजेस को जहाँ पे उनको रेस्ट करना होता है। <laughs> नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, अगर आप सो गए हो अभी तक तो आपको वापस जगा रही हूँ। रेस्ट बेसिकली क्या है, लॉयर कंक्लूड करता है evidence to be introduced at the time, introduced at the stage of the trial. Finally जब लॉयर बोलता है कि वी रेस्ट आवर केस, कि मतलब the ball is in now जजेस कोर्ट, अब जज को डिसाइड करना है कि वो क्या करेगा। एंड फाइनली भी बोल, एंड फाइनली जो लॉयर है वो बोलता है वी रेस्ट आवर केस। और ये कब होता है, सारे विटनेसेस एंड एविडेंस वगैरह देने के बाद। तो इसका सिंपल मतलब क्या है कि we finished presenting, they have finished presenting their side, अब जज जो है वो आगे फाइनली वर्डिक्ट जो है प्रोनाउंस करेगा। सेटलमेंट इज कि अगर वो बाहर ही अपना जो केस है वो सॉल्व कर लेंगे, ठीक है।
जैसे उन्होंने कोर्ट जो केस था वो जूरी के पास जाने से पहले ही सारा एंड जॉन ने अग्री किया सेटलमेंट करने के लिए। जॉन ने कहा ठीक है मैं तुम्हें थोड़े से पैसे दे दूँगा, अब क्या इतना मसले को खींचना है, उसको हम सेटलमेंट बोलते हैं। Testimony is any statement made by witness under the oath in a legal proceeding, जिसको हम बोलते हैं गवाही शॉर्ट में, ठीक है। ट्रांसक्रिप्ट होता है जो भी वहाँ पे बोला जाता है वो रिटन फॉर्मेट में कोर्ट रिपोर्टर रिकॉर्ड करता है, जो कि आगे हमें काम आने के चांसेस हो सकते हैं। एंड वर्डिक्ट इज जो फाइनल वर्डिक्ट प्रोनाउंस करता है, जो फॉर्मल डिसीजन जज लेते हैं मेड बाय जज और jury regarding the outcome of a case, कि इस केस का वर्डिक्ट क्या आया था, दैट इज कॉल्ड वर्डिक्ट, ठीक है। Last one is your voir dire, इसको वॉर डियर प्रोनाउंस करते हैं। तो वॉर डियर होता क्या है बेसिकली, ये प्रोसेस होता है आपके जो जूरी के मेंबर्स होते हैं जिनको हम जूरर्स बोलते हैं, उनको सिलेक्ट करने का, ठीक है। तो उनसे कुछ क्वेश्चनिंग वगैरह की जाती है ये देखने के लिए कि अब वो काबिल हैं इस केस को सुनने के लिए, आर दे क्वालिफाइड इनफ, वो बायस तो नहीं है, थोड़ा बहुत वो चेक करने की कोशिश की जाती है। तो टू स्पीक द ट्रूथ इसका मतलब होता है, it's pronounced as voir dire. The process of preliminary examination of prospective jurors by the court और द अटर्नीज, ठीक है, लॉयर एंड जज वगैरह पूछ सकते हैं रिगार्डिंग द क्वालिफिकेशंस कि वो किसी एक केस के लिए काबिल भी हैं सुनने के लिए कि नहीं, जस्ट टू मेक इंश्योर कि they have picked up the right people, they have picked up the right people. तो ये हमारा पहला सेशन कंप्लीट होता है। आई होप अगर आपको सब समझ में आ गया हो, कुछ नहीं आया हो तो आप कमेंट्स कर सकते हैं, मैं आपको, अ, जो आपके डाउट्स हैं वो नेक्स्ट वीडियो में क्लियर करूँगी। ऐसे हर वीक हम एक एक वीडियो लेके आएँगे और कोशिश करेंगे कि काफ़ी नंबर, गुड नंबर ऑफ, अ, जो टर्म्स हैं हमारी एग्जाम के लिए कवर हो जाएँ। ये पीडीएफ आप अपने कोर्स का जो शेड्यूल है वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो till the time you get a new video, bye, take care, have a great day.